जय हिंद दोस्तों, TOPPERS CLUB IAS ACADEMY YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। यूपीपीसीएल ने जूनियर इंजीनियर पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन को डिटेल में जानने से पहले हम आपको बता दें कि TOPPERS CLUB IAS ACADEMY YouTube channel को आप लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और हमारा ऐप डाउनलोड करिए, क्योंकि यहाँ पर आपको फ्री में वीडियो लेक्चर्स और जो स्टडी मटेरियल है आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा बिना किसी चार्जेज के। तो चलिए बात करते हैं इसके नोटिफिकेशन की। तो नोटिफिकेशन में हम जानेंगे इसकी वैकेंसीज के बारे में, पे स्केल के बारे में, एलिजिबिलिटी के बारे में, एज के बारे में, कितना एज मिनिमम और मैक्सिमम होना चाहिए, एग्जाम सेंटर के बारे में जानेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या है, फीस के बारे में, कैसे अप्लाई करें और उसके डेट के बारे में। ठीक है, तो चलिए एक एक करके एक चीज़ के बारे में जानते हैं। सबसे पहले है वैकेंसीज के बारे में। तो इसमें जो वैकेंसीज हैं उसका जो पोस्ट नेम है वो है junior engineer E and M electrical and maintenance के लिए है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग चाहिए इलेक्ट्रिकल में, यानी कि आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा यानी कि पॉलिटेक्निक किए हों। इसके लिए जो आपके पास टोटल वैकेंसीज हैं वो हैं आपके पास टोटल एक सौ तिहत्तर वैकेंसीज है, टोटल हैं एक सौ तिहत्तर वैकेंसीज, जिनमें से अगर इसको कैटेगरी वाइज डिवाइड करें तो इसमें से इकहत्तर हैं अनरिजर्व के लिए यानी कि जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए सत्रह हैं, इकोनॉमिकली वीक सेक्शन के लिए सत्रह हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए यानी कि ओ बी सी के लिए छियालीस हैं, एस सी के लिए छत्तीस हैं और एस टी के लिए तीन वैकेंसीज हैं। ठीक है, तो ये आपके पास टोटल एक सौ तिहत्तर वैकेंसीज हैं जिस पे आपको फाइट करना है। आगे बात करते हैं पे स्केल और एलिजिबिलिटी की। तो सेवन्थ पे कमीशन यानी कि सेवन्थ पे स्केल के बेसिस पे आपको जो सैलरी होने वाली है वो होगी चौवालीस हज़ार पाँच सौ। आपके, अ, सिलेक्शन होने के बाद आपकी जो, अ, सैलरी होगी वो चौवालीस हज़ार पाँच सौ रुपये होगी। ठीक है, एलिजिबिलिटी की बात करें, योग्यता की बात करें तो इसमें आपको हिंदी आनी अनिवार्य है, यानी कि आपको हिंदी आनी ही चाहिए, हिंदी की देवनागरी लिपि। ठीक है, और इसके लिए आपको थ्री ईयर का डिप्लोमा चाहिए और जो डिप्लोमा चाहिए वो प्राविधिक शिक्षा परिषद या फिर स्टेट यूनिवर्सिटी या फिर ए आई सी टी से अप्रूव्ड होना चाहिए। यानी कि जैसे आपका यू पी बी टी ई है तो इससे आप करे रहेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, या फिर वो ए आई सी टी अप्रूव्ड होना चाहिए, यानी कि इनमें से किसी एक से अप्रूव्ड होना चाहिए। ठीक है, चलिए अगर एग्ज़ाम और एज की बात करें तो इसमें आपके लिए जो मिनिमम एज है वो अट्ठारह साल होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज है वो चालीस साल होनी चाहिए। टिल कब तक? एक एक इक्कीस तक। ठीक है, यानी कि एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपकी जो एज है वो अट्ठारह से कम नहीं होनी चाहिए और चालीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो इसमें आपके पास वाराणसी है, कानपुर, बरेली, लखनऊ, गाज़ियाबाद, ग्रेटर नोएडा और मेरठ। आपके पास ये कुछ सेंटर हैं जहाँ पे, जहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम है वो कराया जाएगा। ठीक है, इसके बाद अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपके पास दो प्रोसेस होंगे। एक में आपका सीबीटी होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, और दूसरा होगा जो होगा वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। तो जो सीबीटी होगा उसमें आपके पास टेक्निकल के डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है, जो कि डेढ़ सौ नंबर के होंगे, यानी कि एक सौ पचास क्वेश्चन होंगे एक सौ पचास नंबर के। और जो जीके अवेयरनेस होगा वो बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस नंबर के होंगे, ठीक है। रीजनिंग के आपके पास बीस क्वेश्चन होंगे बीस नंबर के, और जनरल हिंदी के दस क्वेश्चन होंगे दस नंबर के, यानी कि आपके पास टोटल जो क्वेश्चंस होंगे वो होंगे दो सौ। आपके पास टोटल दो सौ क्वेश्चन होंगे और जो इसके मार्क्स होंगे वो दो सौ नंबर के होंगे, यानी कि टोटल दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के होंगे। और इसके लिए जो टोटल टाइमिंग होगी वो होगी थ्री आवर्स, यानी कि तीन घंटे का टाइम होगा टोटल के लिए, ठीक है। तो ये आपके लिए सिलेक्शन प्रोसेस होगा। इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जब आपका ये, अ, सी बी टी, अ, क्वालिफाई हो जाएगा, इसके बाद आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप बुलाए जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा आपका सिलेक्शन प्रोसेस। इसके बाद अगर फ़ीस की बात करें तो जो फीस है वो उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए जो एस सी एस टी के हैं उनके लिए आठ सौ छब्बीस रुपये है, जो एस सी एस टी के लिए उनके लिए उनके लिए आठ सौ छब्बीस है, जो अनरिजर्व्ड हैं, ओ बी सी हैं या ई डब्ल्यू एस हैं उनके लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये है। जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं यानी कि जो डिसेबल्ड हैं उनके लिए सिर्फ प्रोसेसिंग चार्ज यानी कि बारह रुपये लिया जाएगा। जो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स हैं उनको एज ए जनरल कंसीडर किया जाएगा और उनकी जो फीस है वो ग्यारह सौ अस्सी रुपये कैटेगरी की गई है, ठीक है। इसमें अच्छी बात यह है कि इसमें, अ, अदर स्टेट के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें अप्लाई करने के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं U P P C L dot O R G पर, ठीक है। आप यहाँ से जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप सरकारी रिजल्ट से जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका डेट की बात करें तो जो स्टार्टिंग डेट है वो 12 नवंबर है, यानी कि 12 नवंबर से ये शुरू होगा और ये चलेगा 2 दिसंबर तक, यानी कि दो बारह दो हज़ार इक्कीस तक ये चलेगा, ठीक है। इसके ऑनलाइन फ़ीस की बात करें तो इसका फ़ीस आप बारह ग्यारह इक्कीस है, यानी कि 12 नवंबर से जिस दिन से ये अप्लाई शुरू होगा उसी दिन इस, इसका फ़ीस उसी दिन से लेकर जी इसके एंड डेट तक आप किसी भी दिन जमा कर सकते हैं, ठीक है। अगर इस, इसमें ऑफलाइन चालान की बात करें तो इसके लिए आपको दो दिन का टाइम एक्स्ट्रा दिया गया है, यानी कि आप चार बारह यानी कि चार दिसंबर तक आप सबमिट कर सकते हैं। इसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बता दें कि कोई भी फॉर्म भरने से पहले आप उसका नोटिफिकेशन पढ़िए, उसका नोटिफिकेशन पढ़िए ध्यान से, और कोई भी फॉर्म आए तो उसे तुरंत ही ना भरिए, ठीक है, ना उसके एंड डेट का इंतज़ार करिए। फॉर्म आने के बाद उसके एक वीक के अंदर ही फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए और नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि आपकी गलती ना रहे, क्योंकि गलती होने के बाद फिर पछताने के अलावा और कुछ नहीं रहता है, ठीक है। तो आप एक बार नोटिफिकेशन पढ़ें और फॉर्म जो है वो एक वीक के अंदर ही अप्लाई कर दें, लास्ट डेट का वेट बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। तो ये रहा आपका UPPCL के नोटिफिकेशन के बारे में। अब आपको बता देते हैं कि UPPCL, UPPCL, SSC JE और UPSSSC JE के जो बैच है वो 10 नवंबर से शुरू हो रही है, ठीक है। इसका जो नया बैच है वो 10 नवंबर से शुरू हो रहा है। आप इसे हमारे ऐप पर TOPPERS CLUB IAS ACADEMY पर ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप इसे हमारे YouTube channel TOPPERS CLUB IAS ACADEMY पर भी देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट नोटिफिकेशन में हम बात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।